सीरीज़ को आगे बढ़ाते हुए चलते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक की तरफ, जिसका नाम है flex items, जो हमारी इस सीरीज़ का एट्थ पार्ट है। दोस्तों, इससे पहले मैंने सात वीडियोस और बना रखी हैं जिसमें हम लोगों ने Justify content, align item और काफ़ी सारे जो हमारे फ्लेक्स की प्रॉपर्टीज़ होते हैं उनके बारे में डिस्कस किया हुआ है। अगर आपने वो वीडियोस नहीं देखी हैं तो डिस्क्रिप्शन में मैं उनका लिंक दे दूंगा, आप वहां से जाके देख सकते हैं। तो अगर मैं flex items की बात करूँ तो इसके अंदर आपको यहाँ पर इतनी सारी जो इसकी प्रॉपर्टीज़ है वो आपको दिख रही होंगी, जैसे order है, फ्लेक्स ग्रो हो गया, फ्लेक्स श्रिंक हो गया, फ्लेक्स बेसिक है, फ्लेक्स है और अलाइन सेल्फ है। तो इस वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इस order property के बारे में सिर्फ डिस्कस करेंगे। Order के नाम से ही आपको समझ में आ रहा होगा कि order बेसिकली होता क्या है, कि मान लो मान, हमारे पास दस चीज़ें हैं तो उनको हम order में कैसे अलाइन करें कि नाइन्थ वाला हमारा फर्स्ट पे आना चाहिए या फर्स्ट वाला नाइन्थ पे आना चाहिए। ऐसे ही अगर हम डिवीजन के केस में बात करें या डिव के केस में बात करें, हमारे पास एक पेरेंट है, उसके अंदर उसके चार चाइल्ड हैं, तो मैं चाहता हूँ कि जो फोर्थ चाइल्ड है वो पहले नंबर पर आए। तो यही order की भी परिभाषा होती है कि order property is use to specify the order of flex item. Means जो हमारा order property है वो ये डिफाइन करता है कि कौन सा चाइल्ड हमारा किस पोजीशन पे आने वाला है। तो चलिए अपने सबलाइम पर चलते हैं और इसको थोड़ा सा टेस्ट मारते हैं कि कैसे ये वर्क करता है और किस तरीके से हम लोग order का सिंटेक्स यूज करते हैं। हम लोग आ गए हैं अपने सबलाइम की स्क्रीन पर और समझते हैं order property कैसे काम करती है। बनाते हैं एक डिव क्लास, बना देते हैं इसकी कंटेनर, इसके अंदर लेते हैं कुछ इसके चाइल्ड, पांच चाइल्ड ले लेते हैं। तो डिव मेरा यहाँ पहला हो गया, क्लास बना देते हैं आइटम, ये मेरा वन, इनको मारते हैं कॉपी। इनके काफ़ी शॉर्टकट्स भी होते हैं, लेकिन मैं आगे आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे शॉर्टकट से हम इनके ये चारों पांचों आइटम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। लेकिन अभी नॉर्मल चलते हैं तो नॉर्मल तरीके से ही समझते हैं। ये हो गया थ्री, ये हो गया फोर और ये हो गया फाइव। जल्दी से इनका आउटपुट चेक करते हैं, आउटपुट क्या आ रहा है। तो मेरा जो आउटपुट है वो ये रहा वन टू थ्री फोर फाइव। थोड़ा इसको जूम आउट कर, जूम इन कर लेते हैं, वन टू थ्री फोर फाइव। अब यहाँ पर चलते हैं, कंटेनर को देते हैं, जो आपका कंटेनर है इसको देते हैं बैकग्राउंड कलर रेड। चेक करते हैं क्या आ रहा है। बैकग्राउंड कलर मेरा रेड यहाँ पर आ गया। और जो मेरा आइटम है यहाँ पर आइटम, इनको देते हैं बैकग्राउंड कलर वाइट और कलर दे देते हैं, कलर देते हैं रेड। चेक करते हैं, ये वाइट ये पूरा इसलिए ढक गया क्योंकि ये भी वाइट है बैकग्राउंड में और पीछे वाला वाइट है। तो इसको कैसे करेंगे हम लोग, ठीक यहाँ करते हैं डिस्प्ले फ्लैक्स। चेक करते ही ये आपका वाइट वाइट पकड़ रहा है, ठीक है। अभी एक काम और करते हैं, इनको देते हैं मार्जिन, मार्जिन 20 पिक्सल और इसको देते हैं पैडिंग 40 पिक्सल। चेक करते हैं, ये आपके यहाँ पर इस तरीके से दिखने लगा। और आपके जो आइटम्स हैं इनकी विड्थ को बढ़ा देते हैं, कर देते हैं 100 पिक्सल। ठीक है, 100 पिक्सल ये हो गया। और इसका करते हैं टेक्स्ट सेंटर में टेक्स्ट अलाइन सेंटर। ठीक है, तो मेरा ये छोटा सा जो मुझे order यूज़ करना है उसके लिए मैंने यहाँ पर थोड़ी अपनी स्टाइलिंग को इस तरीके से डिफाइन कर दिया है। थोड़ी इसकी पैडिंग भी दे देते हैं 20 पिक्सल। तो आपको ये ऐसा दिख रहा है कि मेरा first, second, third, fourth, fifth. अब मैं चाहता हूँ कि मेरा फिफ्थ वाला है फर्स्ट पे आ जाए, सेकंड फोर्थ पे चला जाए, थर्ड मेरा थर्ड पे ही रहे। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगर मैं यहाँ पर देता हूँ स्टाइल order, order 5, अगर मैं यहाँ पर इसको चलाता हूँ तो ये मेरा फर्स्ट है, ये फिफ्थ पे चला गया। ठीक है, अब मैं क्या चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ स्टाइल order 4, ये 2 मेरा 4 पे चला जाए, 2 मेरा 4 पे आ गया, फर्स्ट मेरा 5 पे चला गया और 2 मेरा 4 पे आ गया। थर्ड को मैं ये रहने दूंगा। अब इसको चाहता हूँ स्टाइल order 2 और साथ में अपना जो फिफ्थ वाला है उसको मैं चाहता हूँ कि ये मेरा भैया पहले नंबर पे आ जाए। इसको मैं सेव करता हूँ और ये आ गया मेरा फर्स्ट 2 4 5 3। 3 को भी मुझे असाइन करना पड़ेगा क्योंकि देखो सबकी जो पोजीशन है वो चेंज हो रही है, लेकिन थर्ड की नहीं की तो उसको लगेगा भाई मैं सबसे पहले रहूँगा, मैं कहीं नहीं जा रहा। मैं इसको कर देता हूँ यहाँ order 3, order 3 करेंगे तो आपका ये देख रहे हो पहले क्या था 1 2 3 4 5 यहाँ से चल रहा है, अब क्या है 5 4 3 2 1। तो कभी भी अगर order property आप अप्लाई करोगे तो सब पे अप्लाई करना चाइल्ड में, नहीं तो आपको थोड़ी दिक्कत आ, आ सकती है। जैसे मैंने इस केस में अभी देखा, आपको दिखाया कि अगर मैं 3 को नहीं देता हूं तो वो सबसे पहले वैल्यू पकड़ लेता है कि भाई तुमने मुझे कोई असाइन नहीं किया है, मैं ज़बरदस्ती आगे जाके बैठ जाऊंगा। ठीक है, आपको बस यहाँ पर order 3 दे देना है, आपको जहाँ पर रखना है बस इसको रिफ्रेश करो, यहाँ दिख जाएगा आपको कि आपकी जो ऑर्डरिंग है वो अच्छे से यहाँ पे अलाइन हो चुकी है। बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों ये। आपने मान लीजिए कहीं पे आपने काफ़ी सारी डिव बना दी है, लेकिन पोजीशन चेंज करने के लिए आपको कट पेस्ट करना पड़ता है। यहाँ पर क्या है, बस आपको एक छोटी सी प्रॉपर्टी देनी है, वो क्या देनी है, एक order की प्रॉपर्टी देनी है css के अंदर। वो आराम से आपकी जितने भी एलिमेंट्स में आप वो प्रॉपर्टी अप्लाई करोगे वो उनको उसी हिसाब से अरेंज कर देगा। दोस्तों अगर कंटेंट अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। और वो दोस्तों जो बेल आइकन होता है वो भी दबा देना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलते रहे, कुछ भी मैं अपडेट करता हूँ। आने वाले वीडियोज़ में हम लोग जो मैंने आपको इनिशियली वीडियो में बताया था कि काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं, जैसे आपका फ्लेक्स ग्रू हो गया, फ्लेक्स श्रिंक हो गया, उनके बारे में बताने वाला हूँ। Stay tuned for the next video. Thank you so much for watching.